क्या आपका voter ID card खो गया है, या खराब हो गया है, या आपके पास पुराना वाला voter ID card है, या फिर आपने ने voter के लिए अपलाई किया और आपका voter ID card नंबर जनरेट हो गया है, लेकिन आपका voter ID card by post आपके address पर या BLO के पास डिलिवर नहीं हुआ है, तो आप PVC वाला voter ID card free में आपको मोबाईल या PC से मंगाना चाहते हैं, तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए है, क्योंकि एज के इस वीडियो में मैं आपको आधार कार्ड की तरह PVC वाला voter ID card मंगवाने का complete process दिखने वाला हूँ, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक अनुरुत करते हैं कि आप अगर मेरा चैनल में नया है, तो प्लीज सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें, तो चलिए शुरू करते हैं अपना PVC स्मार्ट वोटर ID card फ्री में अपके मोबाईल या PC से मंगाने के लिए, आपको प्ले स्टोर से वोटर हेल्पलाइन एप्लिकेशन ड अपना वोटर ID card मंगाने के लिए, आप वोटर रेजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, इसमें आपको काफी सारे forms मिलेंगे, नीचे आप स्क्रोल करेंगे, इसमें आपको form 8 correction of entries पर क्लिक करना है, इस तरह से welcome page आ जाएगा, नीचे स्क्रोल करेंगे, लेट स्टार्ट अगर अपने वोटर ID card number को find कर सकते हैं, और अगर आपको अपना वोटर ID card number पहले से पता है, तो इसको आप yes करेंगे, I have voter ID number, इसके बाद next, इसमें अपना वोटर ID card number enter करेंगे, state select करेंगे, इसके बाद fetch details, अगर आपका वोटर ID card number सही है, तो आपके सामने आजाएगा कि record पाया करेंगे, इसमें आप अपना आधार card number enter करेंगे, नीचे एक mobile number enter करेंगे, इसके बाद next करेंगे, इसके बाद आपके सामने ये page आजाएगा application, आप क्यों submit कर रहे हैं, तो इसमें आप select करेंगे, issue of replacement epic without correction, इससे आपका जो voter ID card बना हुआ है, वही आपके address पर deliver किया जाएग इसके बाद आपको एक reason चूज करना है कि आप voter ID card दो बारा से क्यों मंगा रहे हैं, तो यहाँ पर हम second option चूज कर लेंगे, destroyed, कि हमारा voter ID card किसी वजह से खराब हो गया है, अगर आप इसमें reason देंगे lost कि आपका voter ID card खो गया है, तब आपको इसमें नीचे FIR की copy भी attach करनी और इसकी photocopy आपको यहाँ पर upload करनी होगी, इसलिए आपको यहाँ पर second option चूज करना है destroyed का, कि किसी वजह से आपका voter ID card खराब हो गया है, इसके बाद नीचे यहाँ पर tick करेंगे और next पर click करेंगे, इसके बाद आपको declaration देना होगा कि आप Indian citizen है और आपने जो भी details feel की है वो आपके हिसाब से बिलकोई सही है, नीचे आपको place का name डालना है, तो इसमें आप अपने गाउं कस्बे शहर का name एंटर करेंगे, इसके बाद done, आपके सामने complete application आ जाएगी, एक बार इसको आप सही से चेक करेंगे, इसके बाद confirm application successfully submit हो जाएगी, और साथ ही एक reference ID generate हो ज करेंगे, state select करेंगे, इसके बाद track status और यहाँ पर आप अपनी application का status चेक कर सकते हैं, इसके बाद 15 days के अंदर अंदर आपका voter ID card by post आपके address पर delivery कर दिया जाएगा, यह service बिलकुल free है, इसके लिए आपको कहीं भी कोई भी charge नहीं देना होगा, इसी process को follow करके, मैंने पहले ह अपना voter ID card मंगाया हुआ है, और आप भी इस तरह से, अगर आपको अपना voter ID card अभी तक नहीं मिला है, यह आपका voter ID card खो गया है, यह खराब हो गया है, यह आपके पास पुराना कागस वाला voter ID card है, तो आप एक ने PVC smart voter ID card के लिए apply कर सकते हैं, I hope के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा, अगर आपको वीडियो पसंद आया है, तो like करिए, अपने friends के साथ share करिए, और अगर आपके मन में कोई confusion है, तो आप नीचे comment करके पुछ सकते हैं, और इस तरह helpful वीडियो के लिए मेरा चैनल को subscribe करना न भुले, thank you.